हेलो फ्रेंड्स, हमारे YouTube channel Financial Siksha में वापस स्वागत है। मुझे आशा है कि आप सब अच्छे होंगे। आज हम फिर से पैसा बचाने के बारे में बात करने जा रहे हैं। मनी सेविंग पे ये हमारी तीसरा वीडियो है। पहला दोनों वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। हम भले हजार बोल ले कि पैसे से खुशियां खरीद नहीं सकते, लेकिन रियलिटी में एक हैप्पी, हेल्दी और बैलेंस्ड लाइफ के लिए पैसों की ज़रूरत हमेशा होती है। ज़रूरतें भले ही छोटे क्यों ना हो, पूरा तो पैसे से ही होगा। अगर हाथ में सेविंग नहीं होगा, आप salary to salary जीना छोड़ नहीं पाएंगे। ऐसे में इमरजेंसी या ज़रूरत के समय आपका बैलेंस बिगड़ जाएगा और आप फंस जाएंगे कर्ज में। टिप्स पे आने से पहले सेविंग की ज़रूरत को एक कहानी से समझिए। तीन खरगोश दोस्त एक जंगल में रहते थे। उनमें से दो बिंदास टाइप के थे, जिंदगी को खुलकर जीते थे, जो मिला तुरंत खा लेते थे। लेकिन तीसरा अलग था, हमेशा कल के बारे में सोचता था, जो भी मिला थोड़ा फ्यूचर के लिए बचाता था। बाकी दोनों उसको कंजूस बोल के चिढ़ाते थे। एक बार अचानक जंगल में भारी बर्फबारी हुई और कोई भी अपनी अपनी बिल में से खाना ढूंढने बाहर नहीं जा पा रहा था। दो दिन भूखे रहने के बाद दोनों बिंदास दोस्त खाना ढूंढने अपने अपने बिल से बाहर निकला, लेकिन कोई खाना नहीं मिला और दोनों अपने कंजूस दोस्त के बिल में चले गए। वहां जाके जो देखा, दोनों के होश उड़ गए। तीसरे के पास इतना खाना जमा था जो तीनों एक महीना तक खा सकते हैं। कहानी के जरिए मैंने क्या बताना चाहा आप समझ ही गए होंगे। अब आते हैं टिप्स पे और सेविंग की जर्नी कंटिन्यू करते हैं। टिप नंबर वन, अपने मील्स की मेन्यू पहले से बना लें। कैंटीन्स में अक्सर ये देखा जाता है, सप्ताह में कौन सा बार को कौन सी समय क्या बनेगा पहले ही फिक्स होते हैं। ये टेक्निक खाना और पैसा दोनों बचाने में हमारे मदद करता है। ग्रोसरी लिस्ट बनाने के समय आपको सोचना नहीं पड़ेगा क्या लाए और क्या ना लाए। मेन्यू फिक्स होने के वजह से शॉपिंग के समय डिसिप्लिन बना रहेगा और पैसा बचेगा। घर के हर एक मेंबर के रुचि के हिसाब से एक मेन्यू बनाए और दीवार पे तंग दे। कभी भी कुछ भी अलग अलग पकवान बना के हम खाने के साथ साथ पैसे भी वेस्ट करते हैं। टिप नंबर टू, रेसिपी को दोगुना करके समय और पैसा बचाएं। अगली बार जब आप कोई स्पेशल डिश बनाएं तो रेसिपी को दोगुना करें और आधा खाना दूसरे दिन के लिए फ्रिज में रख दें। इस तरह आप एक बार में ही दो मील तैयार कर सकते हैं और कम वेस्टेज के साथ इंग्रेडिएंट्स को अधिक कुशलता से उपयोग कर सकते हैं। स्पेशल रेसिपीज में कुछ कुछ ऐसे इंग्रेडिएंट्स यूज होते हैं जो थोड़ा यूज होने के बाद परे परे खराब हो जाते हैं, लेकिन रेसिपी को डबल करने से आपके टाइम के साथ साथ इंग्रेडिएंट्स भी बराबर यूज होंगे। टिप नंबर थ्री, पड़ोसियों के साथ स्वैप मीट का आयोजन करें।
ये पैसे बचने का एक निंजा टेक्निक है। अपने पड़ोसी और दोस्तों के साथ मिलकर एक स्वैप यानी अदला बदली कमेटी बनाए। हर एक सदस्य अपने बच्चों के अच्छे से यूज़ किए हुए कपड़े, किताबें, खिलौने आदि जमा करेंगे और हर एक सामान के बदले एक टिकट मिलेगा। फॉर एग्जाम्पल, यदि आप छह बुक्स जमा करते हैं, आपको छह नई बुक्स मिलेंगी। ऐसे करने से आपके ग्रोइंग बच्चों के खर्चा 80 प्रतिशत तक कम हो सकता है। अदला बदली के बाद जो भी सामान बचेंगे, डोनेट करके आप समाज सेवा भी कर सकते हैं। टिप नंबर फोर, अपनी सेहत का ख्याल रखें और पैसा बचाएं। Health is wealth. Time to time खाना, हेल्दी खाना, रेगुलर एक्सरसाइज या योगा, रेगुलर हेल्थ चेकअप आदि आपका शरीर को स्वस्थ रखेंगे और आप जल्दी बीमार नहीं होंगे। आप बोलोगे कि मेडिकल इंश्योरेंस है तो क्या टेंशन, लेकिन आप गलत है। छोटे छोटे रोग मेडिकल इंश्योरेंस में कवर नहीं होते। हर महीने छोटे छोटे मेडिकल के खर्चे साल भर में एक बड़ी रकम हो सकती है। एक शारीरिक रूप से हेल्दी इंसान का मन हमेशा प्रोडक्टिव सोचता है। अनहेल्थी लाइफस्टाइल के वजह से आप बड़ी बीमारी के झपेट में भी आ सकते हैं। टिप नंबर फाइव, डॉक्टर से हमेशा जेनेरिक मेडिसिन मांगे। डॉक्टर्स के सेटिंग रहता है मेडिकल स्टोर के साथ और मेडिकल स्टोर के सेटिंग रहता है मेडिसिन ब्रांड के साथ। इसीलिए आप हमेशा जेनेरिक प्रिस्क्रिप्शन की मांग करें, क्योंकि ब्रांडेड और जेनेरिक मेडिसिन के प्राइस डिफरेंस 80 प्रतिशत तक हो सकता है। सरकार भी जेनेरिक मेडिकल स्टोर की सुविधा दे के रखे है, दवाई खरीदने वक्त वहां जाए और पैसा बचाए। मेरी पत्नी की प्रेगनेंसी के दौरान मैं सेफ्टी के लिए रेगुलर चेकअप प्राइवेट डॉक्टर से करवाता था, लेकिन मेडिसिन सरकारी अस्पताल से लेता था। ऐसे करके नौ महीने में कुल नौ हज़ार रुपये की बचत की। डिलीवरी भी मैंने गवर्नमेंट हॉस्पिटल में ही करवाए, बिल्कुल फ्री में। प्राइवेट वाले लुटने के चक्कर में दस कॉम्प्लिकेशंस बता के आपको गुमराह करेंगे। सतर्क बने और लूटने से बचे। फ्रेंड्स, आगे बढ़ने से पहले बोलना चाहता हूं कि ऐसा वैल्यूएबल वीडियो बनाने के लिए हमें बहुत समय और मेहनत लगता है। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आती है तो लाइक, शेयर और कमेंट्स करें और हमारा यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को ऑल पर सेट कर दे ताकि नया वीडियो का नोटिफिकेशन तुरंत पाए। Tip number six, D I Y everything. घर के डेली रूटीन काम के अलावा कुछ भी दूसरा काम होता है, जैसे कि छोटे मोटे मरम्मत, इलेक्ट्रिकल काम, प्लम्बिंग आदि के लिए भी हम दूसरों को पैसे देते हैं। लेकिन आप एक बार ध्यान देकर देखना, सारे के सारे काम लगभग आपको आते ही है, जो नहीं आते आप आसानी से सीख भी सकते हैं। एक बार आप डीआईवाई ट्राई करके देखिए, आपको मजा आएगा। फैमिली मेंबर्स को भी शामिल कीजिए, घर के पेंटिंग, डेकोरेशन आदि मिलकर करें, खूब सारे पैसे तो बचेंगे ही, साथ में फैमिली के साथ क्वालिटी टाइम भी स्पेंड कर पाएंगे। किसी को गिफ्ट देना हो, ऑनलाइन आइडिया सीख के खुद तैयार करें, बहुत अच्छा फील होगा और ढेर सारे पैसे भी बचेंगे। Tip number seven, home loan को रिफाइनेंस करें। मान ले कि आपने नौ प्रतिशत की ब्याज दर से होम लोन ली है। अगर आरबीआई ने ब्याज दर में वृद्धि की तो आपके लोन के ऊपर तुरंत लागू हो जाते हैं।
लेकिन जब आरबीआई ब्याज दर कम करता है, बैंक वाले आपको बताएंगे भी नहीं और आपको लूटते रहेंगे। इसीलिए हमेशा इंटरेस्ट रेट चेंज का जानकारी रखें, एप्लीकेशन देके इंटरेस्ट रेट को तुरंत कम करें। आपको अंदाज़ा नहीं होगा आप कितना बचा सकते हैं। आधा प्रतिशत का डिफरेंस 20 साल में लाखों का हो सकता है। आपने अगर शुरुआत में मजबूरी में ज़्यादा ब्याज दर पे लोन ले भी लिए हो, हमेशा कम ब्याज दर का विकल्प खोजते रहे, मिलते ही अपना होम लोन को रिफाइनेंस करें और लाखों बचाए। टिप नंबर एट, कम खर्चे में नॉलेज बढ़ाए। अपने ज्ञान को बूस्ट करने के लिए लाइब्रेरी का उपयोग करें। वहां आपको हजारों बुक्स की एक्सेस फ्री में या एक मिनिमम मेंबरशिप कॉस्ट में मिल जाते हैं। उसके साथ साथ आप online browsing, e books, audio books आदि का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आजकल फ्री में नॉलेज गेन करने का यूट्यूब एक बेहतर जरिया है। हर एक के पास तो रोज टू जीबी डेटा रहता ही है। इंटरनेट का सही उपयोग करे और जिंदगी को बेहतर बनाए। Tip number nine, incentive bonus, tax refund आदि को काम पे लगाए। साल भर काम करने के बाद जब दिवाली में बोनस आने वाला होता है, खर्च का तैयारी बहुत पहले से ही हो जाता है। नया मोबाइल लेना है, उपहार खरीदना है, वगैरह वगैरह। टीडीएस तो पहले से ही कट चुके हैं, लेकिन जब रिफंड आते हैं हम तो कूदने लगते हैं जैसे कोई मुफ्त का पैसा हो। इस बार आपको ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। बोनस या टैक्स रिफंड आते ही तुरंत सेविंग अकाउंट में ट्रांसफर करें और सोचे कि कहाँ इस्तेमाल किया जाए। आप लोन रीपेमेंट या इन्वेस्टमेंट में डाल सकते हो। टिप नंबर टेन, एंटरटेनमेंट के नाम पे पैसा और समय बर्बाद न करें। घर में टीवी कनेक्शन है, फिर भी नेटफ्लिक्स, हॉटस्टार, अमेजॉन प्राइम न जाने क्या क्या सब्सक्रिप्शन लेके रखे हैं। ज़्यादा एंटरटेनमेंट हमारा कीमती समय के साथ साथ जेब भी खाली करता है। एंटरटेनमेंट भी जरूरी है, लेकिन एक लिमिट पे। एक दिन ठीक से सोच के देखे और कम इस्तेमाल करने वाले सब्सक्रिप्शंस को धीरे धीरे बंद करे और समय को कुछ प्रोडक्टिव काम पे लगाए। फ्रेंड्स, चर्चा किए गए सारे टिप्स को प्रैक्टिकली अप्लाई करके आप लाखों बचा सकते हैं। याद रखिए, बूंद बूंद से सागर बनता है। हमेशा सेविंग को प्रायोरिटी दे और एक बेहतर भविष्य को तैयार करे। दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही एक जरूरी विषय के साथ। तब तक के लिए bye bye, see you soon.